आज के पाठ का शीशक है मेरे सक्षटकार डाक्टर रामिलाश शर्मा इस पाठ के अध्यन के उपरांथ आप रिगवेद में वन्डि श्रमक संस्कृती से परचित हो सकेंगे हिंदी जात यार उसकी सांस्रित की चेतना को समझ सकेंगे तथा आलोच की विवेक और विचार धरा के संबन्द को जान सकेंगे डाक्टर रामिलाश शर्मा बहुपठ और बहुशुत विद्वान है उन्हें उनकी पुस्तकों के माध्यम से पढ़ने और साक्षात कार के द्वारा जानने में अंतर है पुस्तकों में जो बिंदु छूट गए थे या जिन पर कम प्रकास डाला गया था वे सब साक्षात कार में और अधिक इसपस्ट हुए हैं डाक्टर शर्मा की अलोचना का केंद्र 1857 का पहला स्वाधीन संग्राम है इसे ही वे अपनी अध्यन की धुरी मानते हैं सोई हुई हिंदी जात को जगाने का काम 1857 के प्रथम स्वाधीनता संग्राम ने ही किया था इसलिए नकेवल हिंदी गद्य की तमाम बिदाओं का आरंब 1857 के बात होता है बलकि हिंदी नवजागरन की शुरुवात भी यहीं से होती है डाक्टर शर्मा का अध्यन बहुविद है अपनी अध्यन के दौरान दुनिया के तमाम ग्यात अग्यास रोतों का उप्योग वे अपनी मानिताओं की पुष्टी के लिए करते हैं हिंदी जात की सांस्क्रतिक चेतना को लेकर वे बहुत चिंतित रहते थे अंग्रेजों का ब्रोत करने के कारण हिंदी को लगातार उपिक्षित किया गया था जिसके कारण हिंदी जात की कोई सांस्क्रतिक चेतना उभर कर नहीं आ पाई इसलिए वे हिंदी जाति को संगठित करना चाहते थे उनकी मानिता थी कि जब मराठी, बंगला और तमिल इत्याद भाषाओं में जातिय संगठन है और राजों का बटवारा भाषाया आधार पर किया गया है तो हिंदी की जातिय भावना को दिहान में रखकर हिंदी जातिकावी एक राज बनना चाहिए था एक राज बनानी के अपिक्षा हिंदी भाषी ख्षेतर को अलग-अलग राजों में बाटने के कारण हिंदी की जातिय चेतना भी विवाजित हुई हिंदी जाति में सांस्कृतिक चेतना का जो भाव है उसका कारण भी यही है राम बिलाज जी यही मानते हैं कि 1857 की पराजय के बाद जिस प्रकार नवजागरन की शुरुआत हुई उसके प्रोधा भारतिय नौहरिश्चंद्र और आचार महाविर उपसाद दुवेदी हैं आचार दुवेदी ने हिंदी जाति को विग्यानिक चेतना दी जिसके आलोक में वो अपने को अतीत और वर्तमान का मुल्यागन करने में समर्थ हुई उस समय की पत्रपत्रकाओं ने हिंदी जाती में जिस प्रकार राष्टी चेतना का प्रसार किया उसके परिनामत सरूप एक और भाषा किया इसमेता के प्रते जागरूकता बढ़ी तो दूसरी और राजनितिक चेतना का भी प्रसार हुआ राम बिलाज जी मार्क्सवादी आलोचक हैं मार्क्स की अपरतिम कृति पूंजी का अनुबाद करते समय उन्हें जो आधार सूत्र मिले उनके आधार पर उन्होंने रिगवेद का ध्यन किया और निशकर से निकाला कि उसमें जो श्रमिक संस्कृती है उसकी उपिक्षा की ग अब हम रिगवेद और श्रमिक संस्कृती पर बात करेंगे डाक्टर रामिला शर्मा जैसे प्रख्यात मार्क्सवादी आलोचक ने जब एक साक्षातकार में स्विकार किया कि वे आजकल रिगवेद पढ़ रहे हैं तो हिंदी जगत में नई सुरसुराहट शुरू हुई जी में यह साहस था कि उन्होंने से स्विकार किया जब उनसे दूसरा प्रशन किया गया कि आपको इसकी आशक्ता क्या थी तब उन्होंने उतर दिया मैंने शुरूआत इस तरह की थी कि मार्क्स और एंगिल्स के चिंतन की दार्शनिक प्रश्ट भूमी की जानकारी वारे था मार्क्स और एंगिल्स की चिंतन के अलावा यदि हम दार्शनिक यथार्थवाद पर ध्यान की इंद्रित करें तो रिगवेद, उपनिशद, प्राची, निउना, निदर्शन, फिर सत्रेमी सदी में बेकन और लौक की विचार, अठारेमी सदी में फ्रांस में ब बहुत एक बात, दार्शनिक चिंतन के विकास की यह बहुत आकरशक रूप रेखा बनती है, और यह सारा इतिहास केवल पुराने समय को समझने के लिए यह आवशक नहीं है, वरन वर्तमान विचारधारा के विकास के लिए भी उतना ही आवशक है, रिगवेद में के बल पर मनुश्य इस संसार में सो वर्स तक जीए, सो वर्स जीदे की कामना के लिए किसी व्यापक सत्ता से प्राथना नहीं की गई, व्यापक सत्ता के लिए भ्रम शब्द का प्रियोग रिगवेद में नहीं मिलता, या बहुत बाद में जाकर देखा जा सकता है, का निर्वहन करते हुए सो वर्स तक जीएने की कामना की गई है, जो संस्कृति श्रम की महत्ता को मानती हो, उसमें कोई असपरश हो ही नहीं सकता, इसलिए शूद्र सब्द का प्रियोग के बल एक बार उसकी उत्पत्ति के सम्मंद में किया गया है, शेज चगों पर न तो शूद्र सब्द का प्रियोग किया गया है, और नदासों का, रिगवेद के रचना समय से पूर्व बहु देवो पासना पद्धति प्रचलित थी, तथा यग भी किया जाते थे, लेकिन रिगवेद के रचना काल में ये अप्रवरति ख्षिन होती गई, ऐसे कई सूक्त हैं जिनका यग से कोई सम्मन्द नहीं है, रिगवेद बहु देवो पासना की जगे अद्धत वाद पर बल देता है, जहां एक देवबाद तथा अद्धत वाद होगा, वहां कर्म कांट स्वते ही समाप्त हो जाएगा, बाद में कर्म कांट और प्रोहित वाद के बढ़ने के क रिगवेद के कभी भी स्वेम को लोकिक तासे परे नहीं मानते हैं, वास्तव में रिगवेद का यह लोक उसका सबसी सबल पक्ष है, सौ वर्स तक वेसी संसार में जीना चाते हैं, सौ वर्स तक जीते हुए सूरी के दर्शन करना चाते हैं, बेद मनुश्यकृत नहीं है, इश्वरक्रत है, उनको थोड़े से आदमी ही समझ सकते हैं, इस परचार से पुरोहित वर्ग को लाव होता था। पुरोहित वर्ग नहीं, यह भ्रम पहला कर रिगवेद की चेतना और उसकी प्रगत शीलता को बादित कर उसे धर्म गरंत के रूप में परचारित किया। जब उनसे पूछा गया कि रिगवेद की रिशियों और बौध दर्शन को में क्या अंतर है, तो उन्होंने उत्तर दिया बौध दर्शन में अनियक धारा हैं। पर जिन धाराओं की प्रधानता है, वे सब भाववादी हैं, वे संसार को दुख का कारण मानती हैं, या संसार की अस्तित को ही अस्विकार करती हैं, या भाववाद समाज में विशेश कादिकारों का समर्धन करता है, संपत्ती की विशम संबंदों को बनाए रखता है, र बैरागी का जीवन बिताने का लक्ष अनेक संपरदायें को नेताओं ने अपनाया है। रिगवेद के कवियों का दिश्ट कोन यह लोकबादी है। वह जीवन की सुकृती का दिश्ट कोन है। इसलिए वह परवर्ती संसार वियों को धारणाओं से कहीं अधिक प्रग्रशील है। डाक्टर रामिला शर्मा ने रिवेद के संबंद में फैले बिविन बाद विवादों को शांत किया। और उनका प्रामाने को तर भी दिया। अब हम हिंदी जात और उसकी सांसरतिक चेतना पर विचार करेंगे। जात को हमारे समाज में केवल जात ब्रादरी की रूप में ही देखा जाता है। लेकिन रामिला श्जी का मत इसे भिन है। वे जात को राष्टिय पैंचान की रूप में लेते हैं और इसी अर्थ में वे हिंदी जात की आवधार ना को फैलाते हैं। हिंदी जात यानि हिंदी बोलने वालों की अपनी एक जात और उसकी एक सांसरतिक चेतना। वे मानते हैं कि जब तक जातिय चेतना की प्रतिनिष्ठा नहीं होगी तब तक सांस्कृतिक चेतना का विकास भी संभव नहीं है इसलिए राम बिलाजी एक प्रश्ण के उत्तर में अपनी चंता व्यक्त करते हुए कहते हैं हम लोग जो हिंदी बोलते हैं उनमें जातिय चेतना कम है बंगाल या महरास्ट या तमिल लाडू की अपेक्षा हमारे हिंदी वहसी एक्षेत्र में जातिय चेतना कम है इसका आया अर्थ नहीं है कि हम बहुत जादा राज्टिय भावना की तरफ बढ़ रहे हैं वास्थ विक्ताया है कि हमारे यहां का आदमी जात बरादरियों से बधा हुआ है वह ब्राह्मन के प्रश्ण पर या ठाकरों या शूद्रों या अगरी पिछडी जातियों के प्रश्ण पर एक होने का प्रियत्न करता है उसके बाद वो संपरदाय के प्रश्ण पर एक होने का प्रियत्न करता है बहुत प्रग्रशील हुआ तो कहेगा मैं भोजपुरिया हूँ मैं अवद का हूँ, मैं हर्याने का हूँ ये जो जनपद हैं उनसे उसका लगाव है राम बिलाशी जी का चिंता का कारण यह है कि जो हिंदी जाथ किसी भी इस्तरप दूसरों से कम नहीं है फिर वो अब पिछडी और असंगठित क्यों है इस प्रशन पर वे स्वेम विचार करते हैं और बताते हैं हिंदी भाषी अलाका भारत का सबसे बड़ा जाती अलाका है संख्या के विचार से हिंदोस्तानी जात दुनिया की सबसे बड़ी जातियों में गिनी जाएगी रिगवेद और महाभारत की रचना इसी प्रदेश में हुई है यहीं नदियों के किनारे वालमीक और तुलसी ने अपने अनुस्ठुप और चौपाईयां गाई हैं तानसेन और फयास खां, हाली, मीर, अकवर, गाले, भारते, इंदु, प्रेमचंद, निराला यही के रतन हैं ताज, महल और विशुनाद के मंदर यहीं के हातों ने गड़े हैं आलाह और कजली ने यहीं का आकाश गुझाया है 1857 में यहीं की धरती हिंदू और मुसलमानों के खुन से सीची गई है जिस दिन यह विशाल हिंदी प्रदेशे को होकर नए स्वादिन जन्जीवन का निर्मान करेगा उस दिन इसकी संस्कृति एशिया का मुक उज्ज्वल करेगी किसानों और मजदूरों की एकता जो जनता की धुरी है वह दिन निकट लाईगी हिंदी और उर्दू के लेखकों को इस जनता के हितों को ध्यान में रखकर अपनी जातिय परंपरा के अनुसार लोककरी अभाशा और जनवादी साहिती के विकास में आगे बढ़ना चाहिए इतनी संब्रत परंपरा के वारिस हिंदी परदेश को लगातार उपेक्षित और बिवाचित किया गया ताकि उसकी कोई जातिय पहंचान नहीं बन सके यह काम पहले अंग्रेजों ने किया और बाद में हमारी सरकारों ने स्वादीन भारत में भाषाई आधार पर अधिकान शराज्य बने लेकिन हिंदी परदेश नहीं बना बलकि हिंदी परदेश को कई टुकडों में इसलिए बांट दिया गया कि उसकी एकता अंग्रेजी के प्रभुत्व को कम करेगी अंग्रेजी का प्रभुत्व सामराज जवादियों को कबच परदान करता है राम बिलाज जी अभी मानते हैं कि भारत का कुलीन वर्ग हमेशां अंग्रेजी का हिमाईती रहा है इसलिए उसकी नजर में हिंदी कभी आविजात्य वर्ग की भाषा नहीं हो सकती एक प्रशन के उत्तर में वे कहते हैं कि हिंदी के ब्रोध के दो मुख्य कारण है पहला तो यह कि 1857 में अंग्रेजों से लड़नी की जो मुख्य भूमी थी वह हमारी हिंदी प्रदेश की थी बंगाल में संगर्ष बहुत कम हुआ या नहीं हुआ पंजाब में संगर्ष नहीं हुआ या बहुत कम हुआ महराष्ट, हैदरावाद और दक्षण के प्रदेश शांत रहे क्यों शांत रहे इसके अलग कारण है वास्तिक तया है कि हिंदी क्षेत्र में और दिल्ली और लखनव और खास तोर पर अवद में जो विकट संगर्ष चला और तीन साल तक हुआ संगर्ष चला वैसा संगर्ष भारत के दूसरे प्रांतों में नहीं चला उसका परिणाम यह हुआ कि अंग्रेजों ने बहुत अच्छी तरह जान लिया कि हिंदी वासी जाते जब तक विवाजित नहीं की जाएगी तब तक हम यहां सुरक्षित नहीं रहेंगे अठारव सतावन में पंजाब की अधिकारियों ने एक फर्मान निकाला था कि पंजाब की सरकारी नोकरियों में किसी हिंदुस्तानी को नहीं लिया जाएगा वहां हिंदुस्तानी शब्द इंडियन का परियावाची नहीं था पंजाबी बंगाली लिया जाएगा और गैर हिंदुस्तानी लिया जाएगा हिंदुस्तानी सीमे तर्थ में था यानि हिंदी उर्दू बोलने वाला जो हिंदी जातिका अंग है उसको हम सरकारी नौकरी में नहीं लेंगे तो एक बात तो यहाँ कि जातियत आगे प्रति अंग्रेज बहुत सा तर्ख थे दूसरे कांग्रेस की जो नीत है वा समराज जवाद के ब्रोध में सुसंगत रूप से करांतिकारी नहीं है राम बिलाज जी के अपने तर्क हैं उन तर्कों को सम्रत करने के लिए उन्होंने जो धारण दिये हैं उनसे किसी को आपते नहीं हो सकती यह तर्क कालप निकन होकर एतिहासिक हैं जिनकी सचाई असंदिक्द है वे अपने तर्कों के प्रते हमेशना साबधान रहते हैं इसलिए उनसे असामत होती हुई भी उन्हें नकार नहीं सकते राम्बिला जी की चंता यह है कि कभी हिंदी उर्दू के नाम पर और कभी बिविन बोलियों के अस्तित्व के नाम पर हिंदी जात की एकता को खंडित किया जाता रहा है उभी यह मानते हैं जब तक पूरी Hindi जाति को उसकी संपून बोलियों के साथ एकनी किया जाएगा जब तक उनका एक राज नहीं बनेगा तब तक कोई जातिय संस्क्रति उत्पन नहीं होगी जो लोग Hindi जाति को cowbell कहते हैं वे जानते हैं कि Hindi जाति कभी एक नहीं होगी उनका कोई सांस्कृतिक संगठन नहीं बन पाएगा और जब तक वे सुद्रण नहीं होंगे तब तक इसी प्रकार के आरोप लगते रहेंगे और उनका उत्तर देने वाला कोई नहीं होगा इसलिए वे मानते हैं कि आज के भारत की अमिट सच्चाई बिशाल हिंदी भाती जाती है उसी आखें चुरा कर कोई समस्या हल नहीं की जा सकती है अब समय आगया है कि अपनी जातिय यकता काइम करने के लिए हिंदी भाशी जन आगे आम है क्योंकि जातिय गठन को रोकने का अर्थ है भाशा और संस्क्रती के विकास और सम्रद्धी को रोकना जाती अगठन को रोकने का अर्थ है किसी जाती के अंदर विद्धिमान राज सत्ता के जीवानियों को कुचलना तमाम बिरोधों और आरुपों के बावजूद डाक्टर राबिलाश शर्मा अपनी जाती अवधाणा पर अडग रहे और आजीवन हिंदी जाती के लिए अलग और संगठित विशाल राजी के सपने को साकार करने के प्रियत्न करते रहे वे मूलते अंग्री जी के प्राध्यापक थे लेकिन हिंदी को कमतर आगने तथा उसके अस्थित को बचाए रखने के लिए वे लगातार हिंदी में लिखते रहे उनके ग्रंतों को पढ़कर जाना जा सकता है कि ये बहु मुखी प्रतिवा के धनी तथा अथक परिश्रमी रामिलाजी ने हिंदी के उन्ने इन के लिए कितना काम किया है उन्हें ये विश्वास था कि भविश्य में हिंदी जाति उनकी भावनाओं को समझेगी और एक होकर अलग राज्जी के लिए संगर्श करेगी इससे नकेवल अंग्री जी से मुक्त मिलेगी अपर तो सामरज्जवाती ताकतों का भी पतन होगा जो हमारी देश में पहले इस्ट इंडिया कंपिणी के नाम पर और अब तमाम तरह की कंपिणियों को लेकर बेरोक टोक आ रही है अब हम आलोचकी विवेक और विचार धारा के अंतर को समझ सकेंगे डाक्टर रम्बिला श्रमा मार्ट्वादी आलोचक थे उनकी आलोचना की केंदर में मार्ट्वादी द्रिष्टे सदे बिदिमान रही है इसलिए वे अपनी खरी-खरी बातें कहने में कभी किसी से डरे नहीं न केवल गेर मार्क्सवादीयों के बलकि अपने ही मार्क्सवादी लोगों के बिचलन का उन्होंने पूरी ताकत के साथ बरूद किया इसके परिणाम सुरूप कई वार भी अपने ही संगठन में अकेले पड़ गए लेकिन वे मानते थे कि सवाल समू या अकेले होने का नहीं है यदि कहीं कुछ गलत है तो एक इमानदार आलोचक को उसका ब्रोद करना चाहिए एक प्रशन के उत्तर में वे कहते हैं इमानदार आलोचक को केवल एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो इमानदारी को न छोड़े अगर वो इमानदार बना रहे तो बाकी सब चीज़ दुरुस्त हो जाएंगी क्योंकि आलोचक का सबसे बड़ा धर्म इमानदारी है वो अपने धर्म से विचलित हुआ नहीं कि फिर समालना मुश्किल हो जाएगा उसके साथ ये उसकी बिवेचना भी मर जाएगी अपनी बिवेचना शक्त को बचाए रखने और उसे निरंतर धारदार बनाए रखने के लिए वे लगातार गलत बातों का ब्रोध करते रहे यही कारण है कि अपने ही प्रगरशील खेमे के यश्पाल, राहुल सक्रत्यायन, शिवदान सिंग चौहान, मुक्तिवोध और नाउमर सिंग उनकी आलोचना का शिकार बने अपने आलोचकिय बिवेच के कारण उनने कभी लोग का प्रियताब को सुईकान नहीं किया बलके एक रिशी की तरह अकेले पढ़कर भी वो आज के समय में दुरलव है, आलोचकिय बिवेक के सारे वे निरंतर शोध रत रहे, एक वार उन से पूछा गया कि आप अपने को मूलते आलोचक मानते हैं रचना कार, कहनान होगा कि डाक्टर रामबला शर्मा ने अपने जीवन के आरमिक समय में कविताई भी लिखी थी, उनका चिर्चित का विसंग्रे, रूप तरंग, आज भी अपनी एत्यासिक भूमिका में महत्वपून हैं, इस प्रशन का उत्तर देते हुए वे विस्तार से बताते हैं, कि इस प्रशन में आलोचक और रचना कार क अलग अलग रखा गया है। इसलिए उसके अंदर कहीं विवेक छुपा हुआ है। इस प्रकार जो कलात्मक लेखक है, वह भी विवेक से काम लेता है। आलोचना होती है। इसलिए दोनों पूर्टे अलालग नहीं हैं। राम बिलाज जी का यह मानना है, कि आलोचक के पास विवेक शक्त का होना बहुत आवश्यक है। इससे ही वह रचना की अंदर प्रविश करता है। और उन चीजों को रेखांकित करता है जो चीजें सीधे सीधे पाठक की समझ में नहीं आती है। आलोचक के विवेक के उधारन के लिए हम उनकी पहली पुस्तक प्रेमचंद को ले सकते हैं। जिसका प्रकाशन 1941 में हुआ था। तब तक प्रेमचंद को ततकाली समझ्याओं पर लिखने वाला लिखक माना जाता था। रामविलाजी ने पुस्तक लिखकर यहां बताया कि प्रेमचंद जिस समय साहित लिख रहे थे हमारे यहां बहुत से लोग कहते थे कि प्रेमचंद को ततकाली के समझ्याओं पर साहित न लिखना चाहिए। इनका साहित्य टिकावू न होगा। यह किसानों पर लिखते हैं, किसानों के संगर्ष पर लिखते हैं, जब महाजन न रहेंगे, जमीदान न रहेंगे, तो इनके साहित्य को कौन पूछेगा। लेकिन अब आप देखेंगे कि प्रेमचंद आज भी तो नहीं लोग कप्रे हैं, इस किताब को पढ़कर लोग यह समझ सकेंगे कि प्रेमचंद साहित्य को कहा तक ले गए। और उसके आगे बढ़ने से ही प्रगत शील साहिती रचा जाएगा। कैनान होगा कि राम बिलाजी ने प्रेमचंद पर उस समय अपुस्तक लिखी जब उनकी उम्रत तीसो वर्ष भी नहीं हुई थी। लेकर अपने धारदार आलू चुकी विवेक से उन्होंने बड़े-बड़े आचार्यों की स्थापनाओं को खंडित करते हुए कहा कि किसान, मजदूरों और सामंतों के बारे में प्रेमचंद की समझ ततकालीन राजनीतिग्यों से भी अधिक परिपको थी। इसके दो वर्षबाद, 1943 में उन्होंने अपने प्रियविशे 1857 और नवजागरन पर विचार करते हुए भारति इंदू पर पुस्तक लिखी। रामविलाजी पर ये आरोप लगाया जाता है कि वे कट्टर माक्सवादी आलोचक हैं। लेकिन उनके समूचे वेसिष्ट को जिस पकार रामविलाजी ने रिखांकित किया है उतना कोई दूसरा नहीं कर सका। ऐसे ही एक प्रशनका उत्तर देते हुए उन्होंने कहा मैंने बहुत लोगों पर लिखा है वे सब माक्सवादी नहीं है। जैसे नरादाजी पर लिखा वे माक्सवादी थोड़ी ही थे। महाविर पिसाद दुवेदी पर लिखा वे माक्सवादी थोड़ी ही थे। माक्सवाद एक दृष्टे है एक समझने का तरीका है और वह समझने का तरीका भी ऐसा नहीं है कि अवा बिलकुल नपा तुला हो और हर जगे उसी लीक पर चलो उसमें काफी लचिलापन है जैसे मार्क्सवाद का एक सिद्धान्त है कि चीजें गतशील होती है इस तरह नहीं होती तो अब कोई यह कैदे कि प्रेमचंद गतशील थे गोदान गतशील है तो यह आलोचना नहीं हुई उस सिद्धान्त को लागू करना लेखक की विवेक और समझ की उपर निर्भर करता है इसलिए वे यह भी मानते हैं कि विवेक का विकास होता है और मार्क्सवादी दृष्टे उस विकास में साहिक होती है राम बिलाजी के आलोचना उनकी दृष्टे और आलोचकी विवेक का अपरतिम नमूना है वे जिस तरह करतिमे पैठते हैं उससे लगातार पढ़ने और जानने की प्यास बनी रहती है तमाम आरूपों के बावजूद उनकी अंदर बैठा इमानदार आलोचक लगाता लिखाता रहा और वे आजीवन एक सुधियत देता की तरह साधना करते रहे निशकरस्ते हम कह सकते हैं कि डाक्टर अम्बलाज शर्मा अपने साक्षातकारों में खुल कर अपना पक्ष रखते हैं ये साक्षातकार बिविन विश्यों पर हैं लेकिन इस तत्थिकोर उन्हें स्वहिमस्युकार किया है कि अधिकान साक्षातकार करता हुने मार्क्सवाद, मार्क्सवादी दृष्टे आलोचकी अभिवेक अपने समय की रचनाकारों से ब्रोध के कारण रिगवेद की और लोटने का कारण तत्था हिंदी जातकी अवधार्णा की कट्टरता इत्याद ऐसे महत्पून विश्वों पर प्रश्ण पूछे हैं विचार धाराओं की टक्राहट तत्था विचारीन समाज में ऐसे प्रश्णों का किया जाना स्वाविक है लेकिन रामिलाज जी की अपनी विशेष्टा यह है कि वे अपनी अध्यान मनन और चिंतन के दोरान अपने को मांचते तो रहे लेकिन विचार धारा से बिफ़त कभी नहीं हुए व्यग्यानिक विचारधारा और आलोच की अभिवेक आलोच की दृष्टी को धारदार बनाता है रामिलाज जी के अध्यन को किसी परिधी में नहीं बांदा जा सकता भारते इंदो महाई उपसाद दुवेदी, प्रेम चन और निराला का मुल्यांकन आज भी आलोच को की लिए इस परणिया है